नमस्कार नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। तो अपने कक्षा बारह के इतिहास में जो है प्रथम अध्याय चल रहा था, तो आज हमारा जो आगे हम जो पढ़ेंगे प्रथम अध्याय में वो है प्राचीन भारत में नाविक शक्ति। तो प्राचीन भारत में नाविक शक्ति की अगर हम चर्चा करें तो सबसे पहली बात ये जिसमें बता रहा है कि सिंधु प्रदेश में सिंधु नदी में 6000 वर्ष पूर्व चलने वाले जलयानों का क्या है कि विद्वानों ने वर्णन किया है। इनका जलयानों का विद्वानों ने क्या किया है, वर्णन किया है। संस्कृत में नव शब्द जो है वो जलयान के लिए प्रयोग किया जाता है। किसके लिए प्रयोग किया जाता है? जलयान के लिए प्रयोग किया जाता है। और उस समय इस विद्या को नवगति के नाम से जाना जाता था। भी जो इसके अंदर ये बता रहा है कि जो जलयानों से संबंधित है, ठीक है, या फिर जो नाविक शक्ति है उसको प्राचीन समय के अंदर जो है किस नाम से जाना जाता था, नवगति के नाम से जाना जाता था। बाद में उर्दू शब्द जो है वो क्या आया, नाव, और नाव और एक शब्द और कौन सा है, नव। और नव शब्द का जो पर्याय बना, ठीक है, नाव जो है वो किस शब्द का पर्याय बना है आपके, नव शब्द का, ठीक है। नव शब्द का जो पर्यायवाची है वो क्या बना है यहाँ, नव शब्द का पर्याय जो है नाव बना। और अंग्रेजी का जो शब्द है नेविगेशन, कौन सा शब्द है, नेविगेशन। वो नेविगेशन जो है इस नवगति शब्द का क्या बना है, रूपांतरण बना है, परिवर्तित रूप बना है, ठीक है ना, ठीक है। नेविगेशन इस नवगति शब्द का क्या है, एक तरह से रूपांतरण या परिवर्तित शब्द बना है, ठीक है। इस चीज़ का आप ध्यान रखना। आगे है प्राचीन पुस्तकों के आधार पर यह ज्ञात हुआ कि कोलंबस के पैदा होने के एक हजार वर्ष पूर्व, किसके, कोलंबस। कोलंबस वह व्यक्ति है जिसने जो है समुद्री मार्ग से अमेरिका की खोज की थी, ठीक है ना, समुद्री मार्ग से किसकी, अमेरिका की। कोलंबस के पैदा होने से एक हज़ार वर्ष पूर्व भारत में जो जलयान बनाए जाते थे वह इतने शक्तिशाली थे कि वह हिंद महासागर और प्रशांत महासागर के खुले समुद्र में भयंकर समुद्री तूफानों को सफलतापूर्वक झेलते हुए एक हज़ार यात्रियों को लेकर सुदूर देशों को जा सकते थे। मतलब अगर आप विश्व का जो नक्शा देखोगे, उस विश्व के नक्शे के अंदर आप देखना कि ये जो जलयान है, ये जो जलयान यहाँ पर इन्होंने बताए हैं वो इतने शक्तिशाली है। एक हज़ार वर्ष पूर्व के बाद की बात कर रहा है, किसके, कोलंबस के। लगभग ये बात जो कर रहा है, सॉरी, ठीक है, जो कोलंबस है, कोलंबस के पैदा होने के एक हज़ार वर्ष पूर्व की बात कर रहा है, बाद के नहीं पूर्व की बात कर रहा है, ठीक है ना, पहले की बात कर रहा है। तो लगभग कोलंबस का जो समय माना जाता है वो लगभग पंद्रहवीं शताब्दी है, पंद्रहवीं सदी, ठीक है। और पंद्रहवीं सदी से एक हज़ार वर्ष मतलब लगभग पाँचवीं सदी के आसपास जो जलयान बनाए जाते थे, ठीक है, उन जलयानों के बारे में यहाँ पर बताया गया है, ठीक है ना। तो ये बताते हैं इतनी शक्तिशाली है कि ये जो प्रशांत महासागर और हिंद महासागर में तब जाते तो ये लगभग एक हज़ार यात्री तो अपने साथ लेके जाते इसके अंदर, ठीक है।
और जो समुद्र के अंदर जो लहरें हैं उन लहरों का मुकाबला करते हुए ये जो है इन क्षेत्रों से वहां तक चले जाते थे। ठीक है, अब आगे कह रहे हैं कि इसी प्रकार के एक जहाज में प्रसिद्ध बौद्ध पर्यटक फायान, क्या नाम है? फायान। ठीक है, कौन सा बौद्ध पर्यटक जो है वो कौन है? फायान दक्षिण भारत में चीन को गया था। ठीक है, कैसे गया? दक्षिण भारत होकर गया था। जब वह चीन से ही आया था फायान। ठीक है, किसके समय में आया था? तो ये विक्रमादित्य या चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में आया था फायान, जो गुप्त वंश का शासक था। ठीक है, और भा-, भारत से ये चीन को गया था, मतलब भारत आया और भारत से ये समुद्री मार्ग से कहाँ गया था? ये चीन को गया था। जैसे मान लो अगर भारत के नक्शे की बात करें तो ये इस क्षेत्र से होकर गया, यहाँ से ये समुद्री मार्ग से, ये जो चीन का क्षेत्र है ये चीन का क्षेत्र है, इस समुद्री मार्ग से जो है इस तरह से ये जो है चीन के क्षेत्र में ये गया था। ठीक है, तो अब ये इसके बाद में जो है भारत से चीन गया था, ऐसा उसने अपने यात्रा विवरण में लिखा है। वह पहले जो है लंका से जावा को गया और फिर जावा से कहाँ गया? चीन को गया। मैंने आपको बता ही दिया ये किस तरह से जो है भारत से इस तरह से गया। ठीक है, जैसे मान लो ये सबसे पहले कहाँ गया? श्रीलंका गया। श्रीलंका के बाद में कौन से द्वीप? जावा। जावा के बाद में ये कहाँ चला गया? तो चीन चला गया। इस तरह से जो है ये कहाँ गया था? चीन गया था। पाँच छह हजार वर्ष पूर्व हमारे यहाँ विकसित बंदरगाह थे। उत्खनन से प्राप्त सौराष्ट्र का लोथल बंदरगाह, मतलब जो सौराष्ट्र प्रांत कौन सा? गुजरात क्षेत्र, कौन सा बंदरगाह? लोथल। शास्त्र शुद्ध प्रणाली से बना था। मिस्र, मेसोपोटामिया, ईरान आदि देशों से इसी बंदरगाह से क्या होता था? व्यापार होता था। मतलब जो उसमें आपको नाम मिलेगा बंदरगाह न मिलकर क्या मिल सकता है आपको? गोदीवाड़ा मिल सकता है। क्या मिल सकता है? गोदीवाड़ा। और आपकी किताब में शायद डाकयार का नाम लिखा हुआ है। क्या नाम लिखा हुआ है? डाकयार का नाम लिखा हुआ है। तो एक ही बात है, या तो गोदीवाड़ा मिलेगा या आपको क्या मिलेगा? डाकयार का नाम मिलेगा। ठीक है, अब आगे कह रहा है मिस्र, मेसोपोटामिया, ईरान आदि देशों से इसी बंदरगाह से व्यापार होता था। सात सौ छप्पन फीट लंबे व एक सौ छब्बीस फीट चौड़े साठ से सत्तर टन माल वाहक जहाज सीधे घाट तक पहुंच जाते थे और इसके लिए पूर्व से पश्चिम चौदह सौ, चौदह सौ फीट लंबी दीवार थी। मतलब ये जो है बता रह-, बता रहा है कि जो जहाज है वो किस तरह से बने हुए थे और कितने कैसे थे और कितना वजन जो है ये ढो सकते थे। ठीक है, इस चीज़ के बारे में ये जो है यहाँ पर जानकारी दी जा रही है। अब इसके बाद इसके लिए पूर्व से पश्चिम चौदह सौ फीट जो है दीवार थी ताकि भार के समय जहाजों के लिए पर्याप्त गहराई तक पानी बना रहे। ठीक है, वहां पर जलपोत निर्माण व छोटी नौकाएं, बंदरगाह तो जानते हो ना क्या होते हैं, एक तरह से जहाजों का अड्डा क्या कहलाता है? बंदरगाह कहलाता है। ठीक है ना, किनका? जहाजों का अड्डा। ठीक है, ताकि बाहर के समय जहाजों के लिए पर्याप्त गहराई तक पानी बना रहे, वहां पर जलपोत निर्माण व छोटी नौकाएं बनने की जो है कार्यशाला थी।
पश्चिम तट पर सोपारा वह भृगुकच्छ भी प्रसिद्ध बंदरगाह थे। प्रथम शताब्दी में पेरिप्लस में चोल, धम्बोल, राजापुर, मालवण, गोवा, कोट्टायम, कोणार्क, मछलीपट्टनम एवं कावेरीपट्टनम के बंदरगाहों का उल्लेख है। ये अलग अलग जो बंदरगाह हैं, आपसे छोटे प्रश्न यहाँ से पूछे जा सकते हैं कि वह बंदरगाह भारत के वर्तमान में वह बंदरगाह जो प्राचीन समय से भी जो है कार्यरत है, इस तरह से आपके प्रश्न बन सकते हैं। अरब सागर का प्राचीन नाम रत्नागर वह बंगाल की खाड़ी का नाम जो है महोदधि था। इंपॉर्टेंट प्रश्न जो है सबके लिए बन रहा है कि क्या कि अरब सागर का जो प्राचीन नाम है वो क्या है? रत्नाकर। रत्नाकर किसका प्राचीन नाम बताया जा रहा है? अरब सागर का प्राचीन नाम क्या है? रत्नाकर है। ठीक है, अरब सागर का प्राचीन नाम रत्नाकर और बंगाल की खाड़ी का क्या है? महा महोदधि है। ठीक है, क्या है? महोदधि। अब है जातक में दस यात्रियों जो है जातक, भगवान बुद्ध की जो पूर्व जन्म की कथाएं हैं वो कौन सी है? जातक। जातक में दस यात्रियों को ले जाने वाले जलपोतों का क्या किया गया है? उल्लेख किया गया है। ठीक है, इसमें जातक में दस यात्रियों को ले जाने वाले जलपोतों का उल्लेख किया गया है। ठीक है, उल्लेख है सिंधु सरस्वती सभ्यता की अनेक मोहरे व पात्रों पर जलपोतों के चित्र हैं। सांची व भरहुत शिल्प में चंपू वाले पोत व केबिन वाली नौका के भी क्या मिले हैं? साक्ष्य मिले हैं। अब है धार के राजा भोज द्वारा, धार मध्य प्रदेश के अंदर वर्तमान में, ठीक है, धार के राजा भोज द्वारा लिखित पुस्तक युक्ति कल्पतरु में नौका निर्माण व नौकाओं के प्रकार का विस्तृत उल्लेख मिला है। दिशा जो है उल्लेख है, दिशा ज्ञान के लिए भारतीय नाविकों द्वारा लोहे मत्स्य यंत्र का प्रयोग करने का उल्लेख कुछ अरब यात्रियों ने किया है। मेगस्थनीज ने नौ दलों के नौका संगठन का भी उल्लेख किया है। नौकाओं का समूह जब सागर में चलता था तो नौकाध्यक्ष उस समूह का प्रमुख अधिकारी होता था। ठीक है, नौकाध्यक्ष जो है वो नौकाओं के क्या कहलाता था? प्रमुख अधिकारी जो है वो नौकाध्यक्ष कहलाता था। प्रत्येक नौका के प्रमुख को कर्णधार या महासार्थ कहा जाता था। अब जो मान लो भी बहुत सारी नौकाएं हैं, उनका तो नौकाध्यक्ष हो गया, और प्रत्येक जो नौका है उसका जो अध्यक्ष होता था या जो अधिकारी होता था वो क्या कहलाता था? कर्णधार कहलाता था या फिर महासार्थ कहा कहलाता था। ठीक है, पतवार संभालने का कार्य नियामक करता था। कौन करता था? नियामक। ठीक है, और पतवार मतलब जो नौका को चलाने वाला एक तरह से। ठीक है, जलपोतों के प्रबंधन में प्रबंधन में लिए स्वतंत्र अधिकारी रहते थे जिन्हें दत्त रश्मि ग्राहक कहते थे। क्या कहते थे? दत्त रश्मि ग्राहक कहते थे। किसको?
जलपोत के प्रबंधक के लिए स्वतंत्र अधिकारी, ठीक है, जलपोत के प्रबंधक के लिए जो स्वतंत्र अधिकारी है वो क्या कहलाते थे? दत्त रश्मि ग्राहक कहलाते थे। अब बात आती है भारत में प्रागैतिहासिक और पाषाण संस्कृति की। प्रागैतिहासिक क्या है, पाषाण संस्कृति क्या है? विद्वानों ने अतीत में मानव द्वारा किए गए कार्यकलापों को दो भागों में बांट लिया है। जब से मानव ने पढ़ना लिखना सीखा है तब से वर्तमान तक के ये क्रियाकलापों को इतिहास में सम्मिलित किया है और इससे पूर्व के मानव क्रियाकलाप प्राग इतिहास के अंतर्गत सम्मिलित किए जाते हैं, ठीक है। अब आगे है भी भारत में भारत में गत शताब्दी में उत, जो है उत्खनन के द्वारा विद्वानों ने कई ऐसे स्थल ढूंढ निकाले हैं जहां पर प्रारंभिक काल में मानव का निवास था। उत्खनन में उनके द्वारा प्रयोग में ली गई सामग्री, औजार, बर्तन एवं जानवरों की अस्थियां प्राप्त हुई है। प्रारंभिक मानव में अधिकांश उपकरण पत्थर के थे, इसीलिए हम इस समय के मानव को पाषाण युगीन मानव कहते हैं और जिस काल में पाषाण उपकरणों का प्रयोग होता रहा है उसे Paashankaal कहा जाता है। देखो ये क्या है कि ये बता रहा है कि जो है Paashankaal Pragetihaasikkaal एक तरह से कैसे है, ठीक है। जैसे मान लो Pragetihaasikkaal, मैं यहाँ नोट नोट कर रहा हूँ Pragetihaasikkaal, ठीक है, आप भी देख लेना इसको। Pragetihaasikkaal जो Pragetihaasikkaal है, ये Pragetihaasikkaal के अंदर है क्या है कि किसी प्रकार का कोई लिखित प्रमाण हमारे पास नहीं है, ठीक है। इसके अंदर हमें अनेक प्रकार के उपकरण मिले हैं और वो उपकरण भी कैसे प्राप्त हुए हैं हमें, उपकरण वो हमें पत्थर के मिले हैं, जो हमें जो पत्थर के जो उपकरण मिले हैं, ठीक है, इसीलिए जो है इस युग को प्रस्तर युग या फिर पाषाण युग की संज्ञा दी गई है, ठीक है। और इस समय जो मानव था उसे क्या कहा गया है, पाषाण युगीन मानव कहा गया है। अगर आपको इससे भी अच्छी तरह से समझना है तो हमारा जो Sindhu घाटी सभ्यता का पहला टॉपिक जो मैंने करवाया था कंपटीशन के लिए, सिंधु घाटी सभ्यता पार्ट वन, उसके अंदर मैंने ये तीनों काल समझाए हुए हैं, आप वहां से भी अच्छी तरह से समझ सकते हो, ठीक है। मैंने Paashankaal के बारे में अच्छी तरह से प्रागैतिहासिक, आद्य ऐतिहासिक और ऐतिहासिक तीनों कालों के बारे में वहां मैंने आपको बताया है, ठीक है ना। तो उसको भी आप समझ सकते हो और उसका मैं जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। इतिहासकारों के अनुसार मानव ने लंबे समय तक इन पाषाण उपकरणों का प्रयोग किया है। भारत में शिवालिक पहाड़ियों में 20 लाख वर्ष पुराने पाषाण उपकरण मिले हैं, ठीक है ना। शिवालिक की पहाड़ियों में 20 लाख वर्ष जो पूर्व है पाषाण उपकरण मिले हैं। प्रारंभ में ये उपकरण के बजाय सामान्य पत्थर से प्रतीत होते थे, धीरे धीरे इससे विकास हुआ और प्राप्त पाषाण उपकरणों के आधार पर जो है पाषाण युग को कितने भागों में, तीन भागों में बांटा गया, ठीक है। ये जो है अच्छी तरह से वहां समझाया हुआ है, दोबारा समझाने की जरूरत नहीं है, आप वह वीडियो देख लेना हमारा कौन सा सिंधु घाटी सभ्यता भाग वन, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उसको आप अच्छी तरह से पढ़ लेना, जहां पर आपको इतिहास का सामान्य परिचय भी बताया गया है, ठीक है ना। तो पूरा Paashankaal में उपकरण 20 लाख वर्ष पूर्व मानव ने प्रथम बार बनाए थे, जो आकार में जो है बड़े व मोटे थे, ठीक है, भी आकार में बड़े व मोटे थे, धीरे धीरे उनका आकार क्या है, छोटा होता गया। अब जी हाँ, पहले भी मैंने एक उदाहरण लिया था आपके सामने, आटा पीसने की चक्की, ठीक है, आटा पीसने की चक्की, जैसे मान लो आप आटा वगैरह या कुछ दालें वगैरह पीसते हो तो वो चक्की का प्रयोग करते हैं। धीरे धीरे क्या है कि आजकल जो है धीरे धीरे जैसे जैसे विकास होता गया वैसे वैसे नए उपकरण आते गए। चक्की मान लो पहले बहुत बड़ी थी आटा पीसने की, अब धीरे धीरे छोटी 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 छोटी, ठीक है, अब तो मिक्सी आ गई, बिंग अंदर रगड़ लियो चाहिए, कोई दिक्कत को नहीं। तो धीरे धीरे इस, इस तरह से जो है अपने इस चीज़ का ध्यान रखना भी, पहले जो सबसे पहले काल था उसके अंदर जो उपकरण थे वो आकार में क्या थे, बड़े व मोटे थे, ठीक है। आगे है सुघड़ जो है वो नहीं थे, मतलब उनकी बनावट अच्छी नहीं थी, बनावट क्या है, अच्छी नहीं थी। इस काल को भी विद्वानों ने निम्न मध्य व उच्च पूरा पाषाण काल में क्या किया है, विभाजित किया है। किसमें, निम्न में, मध्य में और उच्च पूरा पाषाण में क्या किया है, विभाजित किया है। कुछ एक उपकरण जो है आपको यहाँ पर दर्शाए गए हैं इस चित्र के अंदर, देख लेना आप। मध्य पाषाण युग में पत्थरों का आकार जो है छोटा होता गया, अभी पहले के जो है अपेक्षा वो थोड़ा क्या हो गया, कम होता गया, ठीक है। और इसमें सूक्ष्म पाषाण उपकरण भी कहते हैं, मतलब लघु आकार के कारण इन्हें क्या कहते हैं, सूक्ष्म पाषाण उपकरण, ठीक है। ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, कंपटीशन के लिए भी ये इंपॉर्टेंट है, अगर कोई कंपटीशन वाला इसको देख रहा है तो उसके लिए भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आरएस के अंदर ये प्रश्न आया हुआ था, आप पेपर उठा के देखना पीछे वाले, ठीक है। गुजरात, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उड़ीसा, केरल के पाषाण जो है पुरास्थलों से जो तिथियां प्राप्त हुई है उसमें इसका काल निर्धारण बारह हजार वर्ष पूर्व का है, ठीक है। कब का किया गया है, बारह हजार वर्ष पूर्व का इनका काल निर्धारण किया गया है। इस समय का जो मानव है वो आखेटक खाद्य संग्राहक अवस्था में जो है रहने लगा और पशुपालन की ओर अग्रसर हुआ। नदी के तटों वह झीलों के किनारे मानव लकड़ी वह घास फूस से बनी गोल झोंपड़ियों में रहने लगा, मिट्टी के पात्र उपयोग में लेने लगे और खाद्य सामग्री को पकाने भी लगा था। कौन है मानव जो है वो किसको खाद्य सामग्री को पकाने भी लगा था। नवपाषाण काल जो है काल का मानव पशुपालन व कृषि कार्य भी करने लगा था। ये सारे के सारे मैंने उसके अंदर जो है शॉर्ट तरीके से आपको समझा दिया, वो वीडियो आप देख लेना, ठीक है। इस समय लोगों ने ऐसे उपकरण बनाना शुरू किया जो कृषि कार्य व पशुपालन के लिए उपयोगी सिद्ध हुए। इनके मुख्य रूप से कुल्हाड़ी, वसूला, छिद्रित वृत्त, हथौड़ा जो है, सील लोड, ओखली आदि जो है मुख्य थे। भाई किस तरह से जो है किस काल के अंदर इन्होंने कृषि कार्य प्रारंभ किया, किस काल के अंदर इन्होंने आग का आविष्कार किया, किस काल के अंदर इन्होंने जो है पहिए का आविष्कार किया, वो सारे के सारे इस कालों में आपके आ जाएंगे, ठीक है ना।
ये उपकरण बेसाल्ट जैसे जो है, बेसाल्ट जैसे कठोर पत्थर के थे जिन्हें घिसकर चिकना जो है किया जाता था। कृषि कार्य ने धीरे धीरे मानव को एक जगह से टिक कर रहने वह बसने का मजबूर कर दिया। भी इन्होंने क्या है कि पेड़ों को काटा, पेड़ों वहाँ पर जंगलों में कृषि करना प्रारंभ कर दिया। अब कृषि करना इन्होंने जो प्रारंभ कर दिया तो उसके कारण क्या है कि मैं एक आपको छोटी सी बात बताता हूँ। जैसे मान लो सबसे पहले क्या है कि जंगलों में आदि मानव रहता था, रहता था, ठीक है, जंगलों में आदि मानव रहता था, तो उसने एक बार क्या है कि लुढ़कते हुए तने को देखा, तो जिसके कारण किसका आविष्कार हुआ, पहिए का आविष्कार हुआ। धीरे धीरे एक बार जंगलों में क्या है कि पहले वह मांस का सेवन करता था, जंगलों में आग लग गई, आग के कारण मांस पक गया, अब पके हुए मांस को खाने लगा, जिसके कारण किसका आविष्कार कर दिया इसने, आग का आविष्कार कर दिया, ठीक है। अब धीरे धीरे क्या है कि उस आग के अंदर क्या है कि जानवर जो है, जो जानवर जो है जिसको मांस का सेवन करता था आदि मानव, वो जानवर नष्ट हो गए, ठीक है, नष्ट हो गए तो वो खाली जगह एक तरह से जगह क्या होगी, खाली हो गई। और जहाँ पर थोड़े बहुत जंगल थे वहाँ पर इन्होंने क्या है कि पेड़ों को काट कर वहाँ पर क्या है कि खेती करना क्या कर दिया मानव ने, प्रारंभ कर दिया, ठीक है। तो इस तरह से ये यहाँ पर बताया बता रहा है, जिससे उनका जीवन जो है वो क्या है, स्थायी हो गया। पहले घुमक्कड़ था, पहले जो है अपने पूरा पाषाण में पढ़ा है, उसमें जो है मानव क्या था, घुमक्कड़ था। धीरे धीरे जो है वह उसका जीवन क्या हो गया, स्थायी हो गया। ये सारी की सारी बातें मैंने उस वीडियो में समझाई है, ठीक है ना। और अब है इसी के साथ आर्थिक व सांस्कृतिक विकास को नए युग की क्या हो गई है, शुरुआत हुई है। अब है प्रागैतिहासिक जो है शैल चित्र। शैल चित्र मतलब सीधी सी बात है, जो शिलाओं पर जो चित्र बने हुए, पत्थरों पर जो चित्र है शैल चित्र, भित्ति चित्र, भीत पर बने चित्र, भित्ति चित्र, ठीक है ना। आदि मानव जो है, आदिकाल में मानव प्रारंभ में पर्वतीय व नदी घाटी क्षेत्रों में गुफाएं, चट्टानों में बने प्राकृतिक आश्रय स्थलों जिन्हें शैलाश्रय कहा जाता था, ठीक है ना। गुफाओं के अंदर पत्थरों पर बने चित्र जो है एक तरह से जो है शैला शैल चित्र या शिला चित्र कहलाते हैं। मैं इनमें जो है जो गुफाएं हैं उनमें क्या करता ये निवास करता था, ठीक है। उच्चपुरा जो है, उच्चपुरा Paashankaal में, काल से ही मानव द्वारा आश्रय स्थल के रूप में उपयोग किए जाने के प्रमाण मिले हैं। शैलश्रय की छतों, दीवारों पर तत्कालीन मानव द्वारा जीवन के विभिन्न पक्षों को संबोधित चित्रांकन किया गया है। मतलब उस समय जो है कि जहाँ पर मानव रहता था, जिन गुफाओं में मानव रहता था, वहाँ पर कुछ जो है उनके जीवन से संबंधित जो हमें चित्र प्राप्त हुए हैं उनको क्या कहते हैं, शैल चित्र। मानव ने जीवन के विभिन्न पक्षों को जो है अभिव्यक्त चित्रों के माध्यम से जो है उनको अभिव्यक्त जो है किन के माध्यम से किया है, चित्रों के माध्यम से किया है। इससे प्रारंभिक मानव के सांस्कृतिक, सामाजिक व धार्मिक जीवन की क्या मिलती है, हमें जानकारी मिलती है, ठीक है। दक्षिण पूर्वी राजस्थान, उत्तरी राजस्थान, शेखावाटी क्षेत्र में प्रचुर मात्रा में ऐसे क्या मिले हमें, शैल चित्र मिले हैं, ठीक है। शैल चित्र पत्थरों पर बने चित्र, शिलाओं पर बने चित्र शैल चित्र कहलाते हैं। मध्य प्रदेश का भीम बेटका बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार प्रश्न आता है ये भीम बेटका था।
ठीक है ना। मध्य प्रदेश का भीमबेटका व पचमढ़ी भी इसी दृष्टि से क्या है, महत्वपूर्ण है। इस प्रकार अजंता की चित्र राशि, दुर्गों व महलों के भित्ति चित्र भी प्राचीन भारतीय इतिहास की अभिव्यक्ति करते हैं, ठीक है। करते शैल चित्रों को तत्कालीन मानव जीवन के विभिन्न पक्षों को उजागर किया है। अब उस समय ये शैल चित्र क्या करते हैं कि उस समय के हमें मानव के जीवन के इतिहास के बारे में क्या देते हैं, एक तरह से जानकारी देते हैं। ये भी उनका रहन सहन कैसा था, उनका खान पान कैसा था, उनका जो सामाजिक जीवन है वो कैसा था, उनके बारे में हमें ये जानकारी देते हैं और हमें उस समय की संस्कृति का ज्ञान कराते हैं। संपूर्ण भारत देश के पर्वतीय व नदीय क्षेत्र में शैल चित्र प्रचुर मात्रा में है। इस दृष्टि से भीमबेटका जो मध्य प्रदेश में है वो क्या है, विश्वविख्यात है और विश्व विरासत की श्रेणी में भी है। इसको विश्व विरासत की श्रेणी में भी रखा गया है। मध्य प्रदेश के अन्य स्थानों से पचमढ़ी, भोपाल, होशंगाबाद, विदिशा, सागर, उत्तर उत्तर प्रदेश में जो है मिर्जापुर, राजस्थान में चंबल नदी घाटी क्षेत्र, जिसमें जो है चंबल नदी घाटी क्षेत्र में कोटा बूंदी जो है का जो आसपास का क्षेत्र है, ठीक है। विदिशा सागर उत्तर प्रदेश में, मिर्जापुर राजस्थान में चंबल नदी घाटी क्षेत्र, बारह में आलनिया बहुत प्रसिद्ध है बारह, ठीक है। नदी घाटी क्षेत्र कोमा बारह और आलनिया विलासगढ़, ठीक है, आलनिया विलासगढ़, ठीक है। और ये जो दर्रा, दर्रा जानते हो, एक तरह से जो है तंग रास्ता, ठीक है। रावत भाटा चित्तौड़गढ़ के अंदर है, कपिल धारा, ठीक है, कपिल धारा, बूंदी व विराटनगर, बूंद जो है विराटनगर जो क्षेत्र है वो कहाँ पर आ जाएगा आपके, विराटनगर जो क्षेत्र है कहाँ बताया मैंने आपको, विराटनगर जयपुर के अंदर है, ठीक है। हरसौर है वह समदा आदि स्थलों से शैलाश्रयों में क्या मिले हैं, शैल चित्र मिले हैं। फिर से देखो ये कौन कौन से क्षेत्र आ गए आपके, उत्तर प्रदेश, मिर्जापुर राजस्थान के अंदर जो है चंबल नदी घाटी क्षेत्र, बारह, आलनिया, विलासगढ़, दर्रा, दर्रा नेशनल पार्क या मुकुंदरा हिल्स जिसको बोलते हैं, रावतभाटा चित्तौड़गढ़ में है, कपिल धारा, बूंदी व विराटनगर, विराटनगर जयपुर के अंदर बताई दिया, हरसौर, अलवर और समदा आदि स्थलों पर हमें शैलाश्रय मिले भी। अलग अलग जो चित्र हैं वो किन किन स्थानों से हमें प्राप्त हुए हैं। पुराविद जो है वी एच सोनवाले, सोनवाने को चंद्रावती से मध्य पाषाण युगीन उपकरणों का रेखांकन मिला है, ठीक है। चंद्रावती यहाँ गुजरात दिखा रखा है, लेकिन चंद्रावती वर्तमान में अपने राजस्थान के अंदर आ गया है, ठीक है। सिरोही जो क्षेत्र है वो चंद्रावती है वर्तमान में, वर्तमान की बात कर रहा हूं मैं। पुराविद वी एच सोनवाने ने चंद्रावती से मध्य पाषाण युगीन उपकरणों को रेखांकन मिला है, ठीक है। इससे इनका काल मध्य पाषाण युग तो स्वतः ही सिद्ध हो जाता है। डॉक्टर वी एस वाणकर जो है वाकणकर इनका समय उच्च पूरा पाषाण से मानते हैं। ये चित्र अधिकांशतया लाल व गेरू रंग के हैं, जो कहाँ से मिले हमें, चंद्रावती से मिले हैं। शैल चित्रकला का अध्ययन भारत जो है, अध्ययन भारत में ही नहीं बल्कि विश्व में 22 देशों में शोध कार्य किया जा रहा है। कितने? विश्व के 22 देशों में इनका शोध कार्य किया जा रहा है, ठीक है। इस हेतु राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय संगठन बने हुए हैं।
राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संगठन जो है इस हेतु बनाए गए हैं। तो आज के लिए इतना ही, बाकी करेंगे अपनी अगली क्लास के अंदर, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद। एक चीज़ आप ध्यान रखना कि जो मैंने आपको यहाँ पर बताया है कि आप इससे संबंधित जो वीडियो है वो मैंने सिंधु घाटी सभ्यता भाग प्रथम के अंदर डाल दिए हैं, तो वहाँ से आप उसको देख लेना। और दूसरी बात, सोमवार से आपकी जो क्लासें रहेगी उनको मैं आपको समय या टाइम टेबल उनका बना दूंगा। अभी हिस्ट्री की क्लास कब की रहेगी आपकी, और जो है भूगोल जो आपका जियोग्राफी सब्जेक्ट है उसकी क्लास आपकी कब की रहेगी। तो अपने हफ्ते में सात दिन होते हैं, उसी आधार पर अपने जो है चार चार क्लासें जो है दोनों विषय की आपको उपलब्ध हो जाएगी। किसी कारणवश आपके नहीं हो पाई वो अलग बात है, लेकिन आपको क्लासें जो है रे मिलेगी, इस चीज़ का आप ध्यान रखना। और साथ साथ में आप क्या है कि जो महत्वपूर्ण बिंदु है जिनको मैं अंडरलाइन करता हूँ, आप उनको भी क्या कीजिएगा, साथ साथ में अंडरलाइन कीजिएगा, ठीक है। और अगर आपके पास किताब है तो अच्छी बात है, नहीं तो आप उसको रफ कॉपी में नोट कर लीजिए। जो महत्वपूर्ण बिंदु है उनको रफ कॉपी में नोट कर लीजिए। और इसी के साथ साथ मैं एक बात आपको और बता दूं, जब इसकी प्रश्नोत्तरी हो, उस प्रश्नोत्तरी को भी जब आपका प्रथम अध्याय पूरा हो जाए, उसका जो प्रश्न उत्तर होंगे उस प्रश्न उत्तर को आप क्या करोगे कि आप अपनी फेयर कॉपी लगा लीजिए, उस प्रश्न उत्तर को उस फेयर कॉपी के अंदर कर लीजिए, वो आपका गृह कार्य होगा, ठीक है। और जब तक ये अपने महामारी की जो समस्या चल रही है, इतने आपके यूट्यूब पर जो है सभी क्लासें आपको उपलब्ध हो जाएगी। जो आपके बारहवीं क्लास का जो इतिहास है और जो भूगोल है उसकी क्लासें मैं आपको लगभग अपनी पूरी तरह से कोशिश करूंगा कि आपको देता रहूं। तब तक के लिए आपको आ, सबको धन्यवाद। और आप पढ़ते रहिए और इनका अध्ययन आप चाहे थोड़ा भी हो कोई दिक्कत नहीं है, आप भी दो दिन से भी अगर एक दिन आप वीडियो को पढ़ो तो अच्छी बात है, लेकिन रूटीन रखना, तभी आपकी तैयारी हो पाएगी, ठीक है ना। धन्यवाद।